हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है इस नई वीडियो में। बात करेंगे दसवीं पास कैंडिडेट्स के लिए बहुत ही शानदार वैकेंसी निकल के आ रही है इंडियन आर्मी के द्वारा। जी हाँ दोस्तों, इंडियन आर्मी के द्वारा जो है MTS जैसे पोस्ट पे, मल्टीटास्किंग स्टाफ जैसे पोस्ट पे जो है वैकेंसी निकल गई सिर्फ और सिर्फ दसवीं पास। ऑल इंडिया वैकेंसी, आप किसी भी राज्य से हैं तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट्स फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। गवर्नमेंट जॉब होती है, परमानेंट जॉब होगी। तो इस वीडियो में हम जानेंगे इसका फुल नोटिफिकेशन के बारे में, एज क्या है, सैलरी क्या है, क्वालिफिकेशन, फॉर्म कैसे अप्लाई करना है, पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पे वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है दिलीप और आप देख रहे हैं DS helping forever YouTube channel. दोस्तों आइए जानते हैं इस वैकेंसी के बारे में। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये जो वैकेंसी का फुल नोटिफिकेशन है, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है इस वैकेंसी के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बताई गई है। यहाँ पे देख सकते हैं पोस्ट का नाम MTS मल्टीटास्किंग स्टाफ और यहाँ पे नौ पदों वैकेंसी निकाली गई है। इसमें केवल मैट्रिक पास, अगर आप सिर्फ मैट्रिक पास है तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अठारह से पच्चीस वर्ष की उम्र सीमा आपको बताई गई है। जो सैलरी आपका होगा लेवल वन आपका जो है पे मैट्रिक्स रहने वाला है, जो कि आपको लगभग लगभग जो है अट्ठाईस हज़ार के आसपास सैलरी यहाँ पे आपको बनने वाली है। तो बहुत ही शानदार वैकेंसी है। और यहाँ पे देखिए बोला गया है कि application are invited from Indian citizen from the following post. H Q Eastern Command की वैकेंसी है और ये जो है मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट्स यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आपका जो जॉब लोकेशन होने वाला है फ्रेंड्स वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। हेड क्वार्टर जो है Bengal sub area 246 AJC Bose road Alipore Kolkata, ये पिन कोड है। तो ये आपका जॉब लोकेशन है। एक चीज़ और यहाँ पे बताया गया है कि लास्ट डेट क्या है फॉर्म भरने का, तो इक्कीस दिन बोला गया लास्ट डेट, जिस दिन इसका एडवर्टाइजमेंट जो है पब्लिकेशन जारी होगा रोजगार समाचार में। तो अभी मैं आपको बताऊंगा कि कब से कब तक फॉर्म फिलअप स्टार्ट होंगे, इसकी जानकारी आप जो है जरूर ले लीजिएगा, क्योंकि अभी फॉर्म जो है स्टार्ट नहीं हुए हैं। हालांकि यहाँ पे लिखा हुआ है लास्ट डेट जो है इक्कीस दिन है, लेकिन इक्कीस दिन कब है, जब इसका रोजगार समाचार में आपका जो है नोटिफिकेशन जारी होगा। जो गवर्नमेंट के द्वारा रोजगार समाचार पब्लिश किया जाता है ना, उसमें जिस दिन जारी होगा उस दिन से फॉर्म जो है अप्लाई होगा इक्कीस दिन। तो कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है इसकी जानकारी मैं बता देता हूँ। ऑफलाइन वैकेंसी है फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे जो है ऑफलाइन ही फॉर्म को अप्लाई करना है। यहाँ पे कैटेगरी वाइज जनरल के लिए एक, ईडब्ल्यूएस के लिए तीन और जनरल एक्स सर्विसमैन के लिए एक, ओबीसी के लिए तीन, एसटी के लिए एक यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। अब कई लोग बोलेंगे एससी कहाँ गया, तो फ्रेंड्स एससी का यहाँ पे सीट नहीं है। इसके लिए फ्रेंड्स आपको जो है जनरल में आवेदन करना होगा, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद से यहाँ पे जो है वैकेंसी फॉर, देखिए वैकेंसी फॉर लिखा हुआ है HQ Eastern Command for William Kolkata, जो विलियम कोलकाता है वहां की वैकेंसी है। और यहाँ पे डिजरेबल में बोला गया है जिनके पास जो है convergent with duties respective trade, उस ट्रेड में आपको जो है एक साल का एक्सपीरियंस है तो आपको ज़्यादा डिजरेबल वरीयता दी जाएगी। मतलब आप फ्रेशर हैं, केवल मैट्रिक तक पढ़े हैं तो भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर कोई बंदा जिसके पास एक्सपीरियंस है अगर वो भी फॉर्म भरता है तो उसको जो है सिलेक्शन होने का चांस ज़्यादा रहेगा कंपेरिजन ऑफ जिसके पास एक्सपीरियंस नहीं है। तो यहाँ पे होता है।
उम्र में आपको यहाँ पे छूट देखने को मिलेगा, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे एस सी एस टी को जो है छूट यहाँ पे मिलता है, ओबीसी को छूट मिलता है। जो एस सी एस टी को पाँच साल का छूट मिल जाता है अपर एज में एस सी एस टी को, और जो ओबीसी होता है उनको तीन साल का छूट मिलता है। तो ये जो गवर्नमेंट के रूल्स होते हैं वो आपको यहाँ पे लगेंगे। अब यहाँ पे देखिए बोला गया है कि interested candidates submit only typed application on A four size by post या स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट। यानी फ्रेंड्स आपको ये वैकेंसी जो है आपको सबमिट करना है Application form ए फोर में जो है टाइप करके। और यहाँ पे देखिए बोला गया है कि इस एड्रेस पे आपको जो फॉर्म को भेजना है। और यहाँ पे देखिए बोला गया कि आप पोस्ट ऑफिस से या स्पीड पोस्ट से या रजिस्टर पोस्ट, तीनों में से किसी माध्यम से जो है आप फॉर्म को भेज सकते हैं। लास्ट डेट जो है इसका इक्कीस दिन रहेगा फॉर्म भरने का, लेकिन कब, जिस दिन इसका पब्लिकेशन होगा एडवर्टाइजमेंट, उस दिन से इक्कीस दिन रहेगा। तो अभी एडवर्टाइजमेंट जो है आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से जारी नहीं हुआ है। जो रोजगार समाचार होता है, रोजगार समाचार जो जारी होता है ना, उस गवर्नमेंट रोजगार समाचार में अभी पब्लिश नहीं किया गया है। तो आप लोग बोलिएगा कि मैं ये वीडियो कैसे बना रहा हूँ, ये वैकेंसी कैसे मैं दिखा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स मैं बता दूँ, डीएवीपी एक साइट होती है। आप जब देखिए ये जो है उसका एडवर्टाइजमेंट नंबर है, आप डीएवीपी की वेबसाइट पे जाएंगे, डीएवीपी ये जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की वेबसाइट है, एनआईसी के द्वारा रन किया जाता है। इस वेबसाइट पे जितनी वैकेंसी ऑफलाइन आती है, एयरफोर्स या नेवी में या आर्मी में या और जो भी ऑफलाइन वैकेंसीज आती है, आपको इस डीएवीपी पे सबसे पहले जो है पब्लिश किया जाता है। उसके बाद जो है रोजगार समाचार में आता है, उस दिन से फॉर्म फिलअप स्टार्ट होता है। मैंने तमाम पिछले कई सारे वीडियो में आप लोगों को इस तरह की वैकेंसीज के बारे में डिस्कस किया हुआ है, जो हमारे पुराने सब्सक्राइबर उनको पता होगा कि एयरफोर्स का ग्रुप सी की वैकेंसी काफ़ी सारी आई थी और इसी तरह से हुआ था उन लोगों का भी आवेदन। तो इस तरह की वैकेंसी फ्रेंड्स हमेशा आती है। इसी में देखिए आपका जो है ये आपका ऑफलाइन फॉर्म है, इसी को आपको भरना है और भर के आपको भेजना है। अब भेजने का एड्रेस और इसका प्रोसेस क्या है थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। देखिए अभी फॉर्म फिलअप स्टार्ट नहीं हुआ है, जिस दिन रोजगार समाचार में आएगा उस दिन मैं आपको एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, कैसे आपको फॉर्म को भरना है स्टेप बाय स्टेप एक लाइव फॉर्म फिल करके बता दूंगा भेजने तक का। अब यहाँ पे देखिए बोला गया है कि यहाँ पे आपका जो लास्ट डेट है इक्कीस दिन रहेगा और एप्लीकेशन रिसीव होगा उसके बाद तो वो जो है मेंशन नहीं होगा, आपका रिजेक्ट हो जाएगा, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है ऑफिस की। और हैंड रिटर्न एप्लीकेशन या इनकम्प्लीट इलीगल एप्लीकेशन दोज या who not fulfilled any criteria will be rejected, यानी जो हाथ से आप जो है लिख के भेजेंगे आ, या अगर इनकम्प्लीट भेजेंगे तो वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। तो ध्यान रहे फ्रेंड्स, ए फोर साइज में आपको टाइप करवानी है। कैसे टाइप करवाना है तो ये देखिए आपका फॉर्म है, इसी फॉर्म को जाएंगे साइबर कैफे में और बोलेंगे भाई इसका फॉर्मेट बना दो हमको और इसी में मेरा नाम भर दो। जैसे कि यहाँ पे आपका बोल रहा है कि किस पोस्ट पे अप्लाई कर रहे हैं, तो कंप्यूटर से ही यहाँ पे MTS लिखना है, ठीक है ना।
यहाँ पे अपना नाम ब्लैक लेटर में लिखना है, मतलब जिस तरह से रिज्यूम का फॉर्मेट है ना उसी तरह से आपको यहाँ पे कंप्यूटर से ही टाइप करवाना है, ये नहीं कि हाथ से लिखना है, ठीक है। यहाँ पे आधार नंबर, यहाँ पे any other information, visual marks, employment registration है तो भरिए वरना छोड़िए। यहाँ पे educational qualification, photo copy of marksheet certificate to be attested. यहाँ पे आपको S C S T O B C है, एक्स सर्विसमैन है तो अपना जाति सर्टिफिकेट यहाँ पे आपको अपलोड करनी है। या religion, mobile number, permanent address, postal address, सारी चीज़ आपको यहाँ पे जो है टाइप करवानी है, ठीक है ना। और टाइप जब हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे आपको फोटो चिपकानी है और यहाँ से क्रॉस साइन करनी है, सेल्फ अटेस्टेड जिसको बोलते हैं। तो ये फॉर्म आपको भरना है और ये ऑफिस यूज के लिए है, आपको ये चीज़ नहीं भरनी है। यहाँ पे अपना साइन कर देंगे, डेट लिख देंगे, ठीक है। और क्या क्या इंक्लोज कर रहे हैं वो यहाँ पे आपको बतानी है कि कितना जो है उसके साथ सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स आप भेज रहे हैं। तो इतना आपको समझ में आ गया फॉर्म कैसे भरना है। अब आपको देखिए जब आप फॉर्म भेजेंगे ना तो उसके ऊपर यहाँ पे ये चीज़ जरूर मेंशन करना है कैपिटल लेटर में, application for the post of, किस कैटेगरी से हैं आप, और यहाँ पे MTS लिख देंगे। तो ये चीज़ आपको जरूर वहाँ पे लिखना है। इसके बाद से यहाँ पे आपको क्या क्या अटैच करने हैं डॉक्यूमेंट्स के रूप में, तो देखिए दसवीं क्लास की जानकारी आप यहाँ पे अटैच कर देंगे। अगर आप S C S T O B C हैं, ई डब्ल्यू एस हैं तो उसका कास्ट सर्टिफिकेट आप यहाँ पे अटैच करेंगे। दो एक्स्ट्रा फोटो भी आपको यहाँ पे अटैच करनी है। इसके बाद से दो आपको सेल्फ एड्रेस इन्वलप भी आपको यहाँ पे सेल्फ एड्रेस इन्वलप भी आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे आपको अटैच करनी है। यहाँ पे लिखा हुआ दो सेल्फ एड्रेस इन्वलप आपको जो है उस पर स्टाम्प लगा के आपको जो है भेजना है उसके अंदर, लिफाफे के अंदर। तो इतने सारे डॉक्यूमेंट्स आपको क्या करना है, भेजना है। साथ में दो एक्स्ट्रा फोटो भी आपको जरूर भेजना है। यहाँ पे देखिए साफ साफ लिखा हुआ है। चिपकाने के बाद इसके बाद यहाँ पे देखिए भेजने का जो एड्रेस है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इस एड्रेस पे आपको जो है फॉर्म को भर के भेजना है। और अभी इसका आवेदन स्टार्ट नहीं हुआ, आवेदन जैसे ही स्टार्ट होगा मैं आपको एक सेपरेट वीडियो लेकर आऊंगा। अगर आप कमेंट बॉक्स में बताते हैं कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है step by step, form fill करके सेल्फ एड्रेस इन्वॉल्व टाइप वगैरह कैसे करेंगे, ये सारा चीज़ मैं फॉर्मेट अलग से बना दूंगा। बात आती है सिलेक्शन प्रोसेस की, तो जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स होंगे उनको बोला गया है कि आपको कॉल लेटर भेजा जाएगा written test and skill test के लिए, और टेस्ट जो कंडक्ट होगा उस पर सारा चीज़ मेंशन रहेगा और आपको जो कोलकाता में ही टेस्ट देने जाना होगा। इसमें देखिए आपका रिटन टेस्ट में क्या क्या रहेगा, तो general intelligence, reasoning, numerical aptitude, general English and general awareness जैसे क्वेश्चन आपको रहेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको देखिए इन्फॉर्मेशन और भी काफ़ी सारी बताई गई है, आप यहाँ पे एक बार जरूर चेक कर सकते हैं। और आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसका दे दिया है, आप इसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं और फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आपको जानकारी समझ में आया होगा। मन में कोई भी डाउट से कमेंट है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।